नमस्ते बच्चों, आप सभी का स्वागत। आज हम कक्षा सिक्स की सेकेंड POEM जिसका नाम है THE KITE पढ़ेंगे बच्चों। और इस POEM को लिखने वाले पोइट का नाम है हैरी पेन। आप सब जानते हैं KITE को हिंदी में पतंग कहते हैं और हम सबको पतंग उड़ाना बहुत अच्छा लगता है। और उस समय तो बहुत अच्छा लगता है कि जब पतंग बहुत ऊंचाई पे जाती है और वो पतंग उड़ाने वाले हम होते हैं। जब भी कोई पतंग हमारे द्वारा उड़ाई जाती है और आकाश की ऊंचाइयों को छूती है तो हमको बहुत खुशी होती है। ठीक है ना बच्चों? तो मैं आप सबसे निवेदन करता हूँ कि आप पूरा वीडियो बहुत अच्छी तरह से सुनिए, आपको पूरी POEM बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आएगी। मेरा पूरा प्रयास है इसमें। Let's begin the first para. First part here, how bright on the blue. प्यारे बच्चों, ब्राइट का मतलब होता है चमकीला, ब्लू का मतलब नीला आकाश, ठीक है ना। Is a KITE when it's new. ये लाइनें कहती हैं कि कितनी चमकीली लगती हैं उस नीले आकाश में वो पतंग जो वो नई नई आकाश में उड़ती है, ठीक है ना। और ये चमकीली और नई नई उड़ती हैं तो बच्चों को भी बहुत अच्छा लगता है, उसको देखकर बहुत खुशी होती है, बच्चों को आश्चर्य भी होता है। साथ में with dive and deep, dive का मतलब होता है गोता लगाना, डीप का मतलब होता है डुबकी लगाना। अब गोता लगाने को अपन कह सकते हैं जैसे कि ये आदमी ऊपर से पानी में गिर रहा है, तो ये गोता लगाना मतलब ऊंचाई से पानी में गिरना। और डुबकी तो आप जानते हो पानी में जैसे अपन पानी के अंदर गहराई में जाना, डुबकी लगाना है। तो ये पतंग भी वहाँ आकाश में गोता भी लगा रही है और डुबकी लगा रही है। और जब वो आकाश में रहती है पतंग तब क्या होता है, इट्स, इट स्नैप्स टेल, उसकी पूंछ भी क्या करती है, फड़फड़ाती है हवा के साथ साथ, वो भी हिलती डुलती है, लहराती रहती है। स्नैप्स मीन्स लहराना, फड़फड़ाना होता है। Then soars like a ship, soars का मतलब होता है ऊपर बढ़ती है, सोवर्स का मतलब होता है फ्लाई ओवर, ऊपर उड़ती है, लाइक अ शीप एक जहाज की तरह। यहाँ पर पतंग की तुलना एक जहाज से की गई है, एक लाइक शब्द का प्रयोग किया है ना, तो पतंग की तुलना यहाँ पर जहाज से की है, विथ ओनली अ सेल, मतलब एक जहाज जिसके ऊपर खाली एक ही पाल है। आप जानते हो जहाज जो होती है, जहाज है उसके अंदर एक ही पाल है, ठीक है ना। उस पाल, उस जहाज की तरह ये पतंग भी ऊंचाइयों को छू रही है, ऊपर की तरफ बढ़ रही है। जैसे समुद्र के ऊपर, समुद्र पर चलने वाला जहाज ऊंचाइयों के ऊपर चढ़ रहा है एक सिंगल पाल के साथ में, उसी तरह से KITE भी ऊंचाई को छू रही है। एज ओवर टाइड, फिर वो कहाँ जा रही है, टाइड। टाइड का मतलब लहरों के ऊपर, टाइड का मतलब होता है लहरों के ऊपर, ठीक है बच्चों। समुद्र में लहरें होती है, उन लहरों के ऊपर, ओवर का मतलब होता है ऊपर।
ऑफ विंड इट राइड, और वो क्या करती है, ऑफ विंड इट राइड, और हवा के ऊपर राइड भी सवारी करती है। इसके बाद में क्या करती है, राइड। राइड का मतलब होता है सवारी करना। ये रहा राइड, घोड़े के ऊपर सवारी करते हैं ना अपन, जैसे ये भी वहाँ की जो हवा होती है उस हवा के ऊपर सवारी करती है, मतलब हवा के ऊपर चढ़कर ऊपर उठती है। फिर क्या करती है, क्लाइंब टू द क्रस्ट, ये समुद्र की लहरें होती है उसके ऊपर, क्रस्ट का मतलब ये पार्ट, ये जो पार्ट है उसके ऊपर वो चढ़ जाती है। क्लाइंब इज चढ़ना, ये जो पार्ट इसको बोलते हैं C R E S T, crust. फिर वो किसको चढ़ जाती है, क्रस्ट को चढ़ जाती है। ऑफ गस्ट, गस्ट का मतलब होता है strong blowing wind with sudden and for some time, कुछ समय के तेजी के साथ जो हवा आती है उस हवा के साथ साथ जो ऊंचाई क्रस्ट बनता है समुद्र के लहरों का उसके ऊपर चढ़ जाती है। एंड पूल्स, फिर वहां पर जोर लगाती है, ठीक है। देन सीम्स टू रेस्ट, उसके बाद वो रेस्ट करती है। मतलब ये पैराग्राफ हम ये बताता है कि जब नई नई वो आकाश में उड़ती है तो हमको बहुत चमकी लगती है, फिर आकाश में वो डाई लगाती हैं, टुपकी लगाती हैं, उसकी पूंछ भी फड़फड़ाती हैं, और फिर कह सकते हैं कि वो शिप की तरह समुद्र के लहरों में जैसे लहरें उड़ती है, शिप कितना ऊपर उड़ता है एक सिंगल पाल के साथ में, सिंगल सेल के साथ में, उसी तरह से ये भी ऊंचाई को उड़ती हैं। कभी वो समुद्र की लहरों के ऊपर बढ़ जाती हैं तो कभी वो हवा के ऊपर सवारी करते हुए आगे बढ़ती है, और समुद्र की लहरों में ऊंचाई जो क्रस्ट होती है उस पहाड़ को छू लेती है, तेज हवाओं के साथ वो संघर्ष करते हुए ऊपर बढ़ती रहती है, लेकिन बाद में वो सिर्फ प्रतीत होती है कि वो रेस्ट करती है जब हवा धीमी पड़ जाती है। तो हवा के साथ ही ऊपर उठती है, और वो जो दृश्य होता है वो बच्चों को बहुत अच्छा लगता है जब खुद की पतंग इतनी ऊंचाई पर जाती है। चलो बच्चों अब आगे का सेकेंड एक्सट्रैक्ट पढ़ेंगे। अब क्या होता है, जब पतंग इतनी ऊंचाई पर चढ़ती है तो हमको बहुत खुशी होती है, लेकिन अब क्या होता है, व्हेन स्ट्रिंग्स गो स्लैक, जब हवा घिरती है तो उसकी जो स्ट्रिंग का मतलब अपन कह सकते हैं उसकी जो रस्सी है, उसका जो धागा जिससे वो बंधी हुई है वो क्या होता है, स्लैक मीन्स ढीला पड़ जाता है। जैसे हवा गिरती है तो उसका जो रस्सी का जो धागा है, ठीक है ना, वो ढीला पड़ जाता है, मतलब धीमा नीचे आ जाता है। यू वाइंड इट अप, ये विंड नहीं है, ठीक है ना, it's not a wind, it's a wind, it's a wind, W I N D. Wind means लपेटना, वाइंड का मतलब होता है लपेटना, अपन किसी रस्सी को लपेटते हैं ना वैसे। यू वाइंड इट बैक, और जब भी वो रस्सी ढीली हो जाती है हम इसको लपेटते हैं। एंड रन अनटिल, और दौड़ते रहते हैं, कब तक, अ न्यू ब्रीज ब्लोज, और न्यू ब्रीज का मतलब नई हवा, स्लोली ब्लोइंग एयर, जब नई हवा नहीं आती तब तक हम उसको लपेटते हुए दौड़ते रहते हैं, क्योंकि हवा के साथ पतंग नीचे आती है। प्यारे बच्चों, एंड इट्स विंग्स फील, जब वापस ब्रीज का मतलब नई हवा वापस शुरू हो जाती है तो वो क्या हो जाती है, उसके पंख, जो, अ, KITE के पतंग के पंख होते हैं वो वापस बढ़ जाते हैं। एंड अप इट गोज, वापस बताया अप इट गोज का मतलब और अच्छी तरह POEM को बताने के लिए कहा है, और वापस वो पतंग ऊपर की तरफ बढ़ जाती है। यहाँ अप को उन्होंने आगे इसलिए लिया ताकि उसको ब्यूटीनेस को अच्छा बता सके। अब पतंग हवा जैसे ही ऊपर की तरफ बढ़ जाती है।
वापिस अपन कह सकते हैं how bright on the blue is a kite when new. अब कितनी चमकीली लगती है जब हवा वापस आ गई तो वापस वो आकाश में कितनी चमकीली लगती है जब वापस वो आकाश में उड़ती है। नहीं नहीं, बट अ रेगडर थिंग, रेगडर का मतलब बहुत खराब चीज, खराब चीज मतलब खराब घटना उसके साथ होती है। क्या होती है? यू नेवर विल सी, जो आप देखना कभी पसंद करोगे नहीं। When it flaps on a string, जब वो तड़पती हैं, फ्लैप्स में फड़फड़ाती हैं, टूटी फूटी अवस्था में पड़ी रहती है, ऑन अ स्ट्रिंग, स्ट्रिंग का मतलब उस रस्सी के साथ में पड़ी रहती हैं, in the top of the tree, उस ट्री के, उस ट्री के अंदर फंसी हुई, फटी हुई अवस्था में पड़ी रहती है। ये किसी को भी, किसी बच्चे को भी अच्छा नहीं लगता है कि उसकी ऊंचाई को छूने वाले पतंग कभी गिर करके उस वृक्ष के अंदर फंस करके फटी फट जाती है, टूट जाती है। ये किसी बच्चे को अच्छा लगता नहीं है। तो प्यारे बच्चों, पहला एक्सट्रैक्ट हमें बताता है कि पतंग किस तरह से हवा के साथ वो समुद्र के लहरों से ऊंचाइयों के देखते हुए इतनी ऊंचाई पे चढ़ती है, वो अपने पढ़ा। और सेकंड में देखा कि जैसे हवा कम होती है हम उसको बचाने के लिए उस स्ट्रिंग को उस वाइंड अप करते हुए, उसको लपेटते हुए दौड़ते रहते हैं जब तक हवा नहीं आती है, और जैसे हवा आती है वापस उड़ जाती है और हमें खुश कर देती है। तो ये पॉइंट बहुत इंटरेस्टिंग है। इस पॉइंट को पढ़ने के साथ साथ हम कुछ चीज़ों को और फोकस करेंगे। पहली बात है इसमें एक्शन वर्ब, एक्शन वर्ड। आप जानते हो एक्शन वर्ड को बोलते हैं वर्ब, एक्शन वर्ब को बोलते हैं, एक्शन वर्ड को बोलते हैं वर्ब। यहाँ पर कहाँ कहाँ एक्शन वर्ड है मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहला है जिसकी बात कर रहे हैं अपन, डाइव। सबसे पहला एक्शन वर्ड है वो डाइव है, ठीक है। सेकेंड है डीप। जो जो भी एक्शन वर्ड आ रहा है उसको मैं यहाँ पर एरो कर रहा हूँ। डाइव एक्शन वर्ड है, डीप एक्शन वर्ड है डुबकी लगाना, स्नैप फड़फड़ाना भी एक्शन वर्ड है, पीछे क्वेश्चन भी है, सोवर्स भी एक्शन वर्ड है। एक्शन वर्ड का मतलब होता है कि that showing some action as a verb, ठीक है, जो कार्य को बता रहे हैं वो यहाँ पर एक्शन वर्ड कराते हैं। सोवर्स भी हो गया। इसके बाद राइट, राइट, राइट का मतलब सवारी करना, ठीक है ना। फिर आता है क्लाइंब भी एक्शन वर्ड है, ठीक है। क्लाइंब के बाद सीम नहीं है, फॉल्स एक्शन वर्ड है, ठीक है। फॉल के बाद अपन कह सकते हैं वाइंड इट बैक, तो ये वाइंड शब्द भी इसी में आता है एक्शन वर्ड में। रन भी एक्शन वर्ड में आता है। इसके बाद ब्लो शब्द भी एक्शन वर्ड में आता है, फील शब्द भी एक्शन वर्ड में आता है, गो शब्द भी एक्शन वर्ड में आता है, ठीक है ना। इसके बाद सी शब्द भी एक्शन वर्ड में आता है, ये फ्लैप शब्द भी एक्शन वर्ड में आता है। ये कुछ एक्शन वर्ड होते हैं जो पीछे पूछे गए कि क्या क्या एक्शन वर्ड यहाँ बताया गया। Action word is a verb, कौन कौन से एक्शन रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये जो मैंने सर्कल करके आपको बताया वो सारे एक्शन वर्ड है, पीछे क्वेश्चन में आप उसको ऐड कर सकते हो।